Price to earnings ratio, PE ratio एक बहुत ही पॉपुलर रेशियो है और इसे अपने आप में एक वैल्यूएशन का मेथड भी माना जाता है। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि pe ratio की कैलकुलेशन कैसे होती है। तो pe ratio का फॉर्मूला होता है price of a share divided by its EPS। बहुत सिंपल सा होता है कि एक शेयर का जो प्राइस है वो उसके ईपीएस से कितने टाइम्स है। फॉर एग्जांपल, अगर मान लीजिए कोई कंपनी है, मान लीजिए आप एसबीआई को लेते हैं, तो अगर उसका ईपीएस आता है मान लीजिए पचास रुपये का, कि वो एक शेयर पर पचास रुपये का अर्निंग्स है उस कंपनी की, और जो एसबीआई का प्राइस है वो मान लीजिए टू फिफ्टी रुपीज़ पर शेयर है, तो एसबीआई का जो pe ratio है वो होगा फाइव का। ठीक है, तो बस इत, इस, इतनी आराम से कैलकुलेट हो जाता है pe ratio किसी भी कंपनी का। अब pe ratio की सिग्निफिकेंस क्या है? जैसा कि मैंने आपको बताया कि pe ratio को अपने आप में भी एक वैल्यूएशन का मेथड माना जाता है। कुछ एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स सिर्फ पीई के बेसिस पर भी इन्वेस्ट करते हैं। जब कभी-कभी मार्केट्स में जब एक्सेसिव बाइंग या एक्सेस सेलिंग आती है तो pe ratio बहुत काम आता है। जब मान लीजिए आप कि फार्मा सेक्टर के अंदर अचानक से बहुत ज़्यादा सेलिंग आ गई है, तो हम देखेंगे कि अगर हमने सेलेक्ट करना है कि यार फार्मा में से मैं इन्वेस्ट तो करना चाहता हूँ, लेकिन मैं किस कौन से स्टॉक में इन्वेस्ट करूँ, वहाँ पर आपको pe ratio बहुत काम आएगा। अब pe ratio को एनालाइज कैसे करते हैं? pe ratio को जब आप एनालाइज करते हैं तो आप कंपेयर करके एनालाइज करते हैं। अगर किसी स्टॉक का पीई मान लीजिए फाइव का है, तो हमें कैसे पता चलेगा कि वो पीई फाइव का जो पीई है वो कम है या ज़्यादा है? वो हमें पता चलेगा जब हम मान लीजिए फार्मा का एग्जांपल ले रहे थे, तो जब वो एक्सेस सेलिंग आएगी और हमारा इन्वेस्ट करने का मन करेगा तो हम, हमें, हमारे दिमाग में ये है कि फार्मा एज अ सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाला है, लेकिन सबसे मुझे जो अच्छे वैल्यूएशन पर जो स्टॉक मिलेगा वो कैसे पता लगेगा? वो होगा जो आपको मान लीजिए एक स्टॉक का ए का पीई है फाइव का, दूसरे का सेवन का, बी का और सी का है टेन का पीई। तो जो ए जिसका पीई फाइव है वो सबसे कम वैल्यूएशन पर आपको स्टॉक मिल रहा है, जिसको अपनी अर्निंग्स के कंपैरिजन में। तो इस तरह से हम पीई को एनालाइज करते हैं। अब लो पीई और हाई पीई क्या होता है, ये टर्म्स आपके, आप इनके पास आएंगे, आप सुनेंगे काफ़ी इन्हें जब आप अपने इन्वेस्टमेंट प्रोसेस के अंदर जाएंगे। तो लो पीई होता है वो होता है कि इस, जब आप लो पीई सुनेंगे तो उसका मतलब होगा कि एक स्टॉक का प्राइस अपनी अर्निंग्स के कंपैरिजन में कम चल रहा है। मान लीजिए कि जितनी उसकी अर्निंग्स है और सेक्टर की एवरेजेस से और अपने कंपेटिटर्स की पीई से उसका कम पीई चल रहा है उस किसी भी स्टॉक का। और low PE is generally a good thing.
जब हम वैल्यू इन्वेस्टमेंट्स की बात करते हैं। और इसका बिल्कुल ऑपोजिट होता है हाई पीई, कि अपनी सेक्टर एवरेजेस और कंपेटिटर्स के pe ratio से आपका पीई ज़्यादा है, इसका मतलब कि आपका स्टॉक महंगा बिक रहा है मार्केट में। तो महंगी चीज़ को तो हम लेने जाएंगे नहीं, महंगी चीज़ को तो बल्कि सेलिंग का डिसीजन ज़रूर ले सकते हैं उसके अंदर, लेकिन हम सिर्फ क्योंकि एक या दो फैक्टर्स नहीं देखते तो अभी हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये तो है pe ratio. तो बाकी थैंक यू वेरी मच। अगर इसके अलावा आपको कोई डाउट्स हो, क्वेरीज हो या फिर सजेशंस हो तो आप कमेंट्स में ज़रूर लिख सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच।